अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD Urdu ज़ुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेसन में आपको रेजिंग करने का तरीका बताऊंगा, किसी ऑब्जेक्ट को डिलीट करने का तरीका बताऊंगा। आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। AutoCAD के ऊपर डबल क्लिक कर डालें, आपका AutoCAD ओपन हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, मेरा AutoCAD ओपन हो चुका है। अब सबसे पहले आप व्यू में जाके डिस्प्ले यूसीएस आइकन को ओरिजिन कर दें। वैसे नॉर्मली हमें तो अपने हमेशा यूनिट्स और डायमेंशन को सेटअप्स बनाना होता है, लेकिन आज के लेसन में मुझे इतनी कुछ इनकी खास ज़रूरत नहीं है, तो मैं स्टार्ट करता हूँ अपना लेसन। देखें डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनको हमें रेजर करना पड़ता है, रेज करना पड़ता है। मैंने शायद आपको ये पहले भी चीज़ें बताई हैं, लेकिन इस लेसन में आपको फिर डिटेल से बताना चाहूँगा। अब इसके लिए आप क्या करोगे, रेजर का यूज़ करोगे, रेज का। अब इसके लिए जो तरीक़ेकार है वो मुख्तलिफ मेथड है। पहला मेथड है मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट को आप क्लिक कर दें। जैसे ये देखिए, मैंने दो ऑब्जेक्ट्स को क्लिक किया, जैसे मैंने दोनों ऑब्जेक्ट्स के ऊपर क्लिक किया, ये दोनों सेलेक्ट हो चुके हैं। अब आप रेजर के ऊपर क्लिक कर दें जाके, जैसे मैं रेजर के ऊपर क्लिक कर दूंगा ये ऑब्जेक्ट मेरे डिलीट हो जाएंगे। कंट्रोल जी करके दोबारा मैंने वापस ले आता हूँ। आप पहले रेजर के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, तमाम ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके सिंपल एंटर करेंगे, अपने अपने कीबोर्ड से सिंपल एंटर कर दें या राइट क्लिक प्रेस कर दें। मैं राइट क्लिक प्रेस करता हूं तो फिर भी ये आपके पास रेज हो जाएगा। देखिए, जब आप रेज के ऊपर क्लिक कर देते हो, मैसेज आपको देता है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट, तो आपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया और सिंपली राइट क्लिक किया तो आपके पास ये रेज हो चुके हैं। लेकिन बाज़ औक़ात क्या होता है, आपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया हुआ है और आप राइट क्लिक कर देते हो, तो यहाँ पे भी राइट क्लिक करने से आपके पास रेजर की ऑप्शन अवेलेबल है। सिंपली राइट क्लिक कर देने के बाद लेफ्ट क्लिक कर दें रेजर के ऊपर जाके, तो आपका ऑब्जेक्ट रेज हो जाएगा। अगेन आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर दें और सिंपल ई एंटर कर दें अपने कीबोर्ड से, तो इस तरह से भी हो सकता है। देखें, मैंने दोनों ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किए हुए हैं, ई एंटर किया अपने कीबोर्ड से, तो अगेन मेरा ऑब्जेक्ट रेज हो चुका है। वापस आप कंट्रोल जी कर दें, आप सिलेक्शन दे दें और डिलीट प्रेस कर दें अपने कीबोर्ड से, तो फिर भी आप रेज कर सकते हो। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थे हमारे पास कुछ रेज करने के तरीके। तो नेक्स्ट लेसन में इंशाल्लाह फिर हाजिर होते हैं। उस वक्त तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। मज़ीद मालूमात और अपडेट के लिए विजिट कर सकते हैं आप हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन करवाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद आपको xpacademy.com की तरफ से एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाएगा, जिसकी हार्ड कॉपी बज़रिया टीसीएस आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दी जाती है। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, अगर आप इन वीडियोस की मास्टर कॉपी हासिल करना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं xpacademy@ymail.com पे, या आप हमें कॉल कर सकते हैं zero three four three nine zero one seven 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 nine पर। तो डियर स्टूडेंट्स, अपना ख्याल रखिएगा, प्रैक्टिस साथ साथ कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन फिर मिलते हैं। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।